जैहिन दोस्तों BSF Tradesment Recruitment 2022 को लेकर बड़ी कुछ कवरी ओपिसली नोटिफिकेशन आपका आज चुका है जैसा कि आप यहापर देख रहे होंगे रोजगारसमचा.gov.in और यह बारत सरकार का Government Employment News Paper है और दोस्तों इसमें जो भी recruitment आते हैं वो officially recruitment आते हैं Government द्वारा authorized recruitment आते हैं और आप सभी के लिए अच्छी बात है क्योंकि अभी officially side पे अभी आपको recruitment online form देखने को नहीं मिल रहा है जिसे काफी ज़्यादा ब्यारती परहिशान हो रहे हैं कि सरी यह notification फेक है Real notification नहीं आया तो बिल्कुल आपको घबराने की 1% भी ज़रूत नहीं है बिल्कुल दोस्तों जो भी बात करते हैं authentic बात करते हैं आपके सामने और पूर्प के साथ में बात करते हैं तो बिल्कुल यहाँ पर मैं आपको पूरी जानकारी आपको डीटेल से बताऊंगा कि कौन-कौन सी ट्रेडों के लिए आपको फॉम अपलाई करना चाहिए ताकि आपका फाइनली सेलेक्शन हो जाए साती ओनलाइन फॉम आज 15 जनवरी से नहीं शुरुआ है तो कब से शुरू होगा साती दोस्तो कौन सी ट्रेड से आप फॉम लगाए ताकि इस बार आपका ट्रेड्समेन में सेलेक्शन होने का सपना आपका पूरा हो जाए पूरी जानकारी मैं आपको डीटेल से बताऊंगा जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होगे गरह मंत्राले महा निदेशाले सीमा सुरकसाबल और यह बीए सब का रिकूटमेंट है टोटल वैकेंसी 2780 और जिसमें अकेले मेल केंडेट की 2680 और बाकी की जो 136 वैकेंसी है वो फीमेल केंडेट की है कौन-कौन से पदो पर कितनी-कितनी वैकेंसी है ओन-लाइन को लेकर में पूरी अपडेट आपको बताऊंगा साथी experience certificate को लेकर काफी ज़्यादा doubt बने वे थे तो बिल्कुल official notification में क्या चीज mention की गई है वो ही चीज यहां पर लागू होगी क्योंकि वो ही चीज education qualification BSF की तरब से बताई गई है साथी दोस्तों कास बात और अच्छी बात यह है कि आप सभी ब्यारतियों को height में चूट मिलने वाली है मतलब जिनकी height 170 cm से कम है उन सभी ब्यारतियों का भी BSF में बढ़ती होने का सपना है वो यहां पर साकार होने वाला है तो इसको लेकर मैं पूरी जानकारी आपको detail से बताने वाला हूँ वीडियो अपके लिए काफी ज्यादा मैतमन साभीत रहने वाला वीडियो के अंतक आप जरूर बने रिजिएगा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक like और एक share जरूर कर दे अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को आप जरूर सस्क्राइब कर ले ताकि आपको आगे आने वाली बीए सब्टेट्स में रिकूर्टमेंट से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट आप सभी तक सबसे पहले पहुँचती रही चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी तो दोस्तों कैसे कैसे आपको check करना में बता देता हूँ जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे डिपेंज जोबलट की officially side है और यहाँ पर आपको हर latest recruitment की जानकारी directly check करने का link यहाँ से आपको मिल जाएगा नीचे जाएगे आपको अलग से box मिलेगा latest job और बिल्कुल आप यहाप पर देख लीजेगा BSF tradesmen recruitment 2020 notification आउट और जैसे आप इस link पे click करते हैं पूरा page आपके सामने open होके आज आता है यहापर सबसे पहले आप vacancy details से देख पाएगे अलग-अलग category wise vacancy आपको देखने को मिजाएगी 15 जनवरी आज हो चुकी है और 15 जनवरी से online form सुरू होना था और ऐसा notification में भी लिखा गया है तो दोस्तो अभी रात 12 बजे तक कभी भी online form आपके शुरू हो सकते है BSF के दोस्तो इसका official notification confirm आज चुका है और यहाँ पर 2780 पदों का यह recruitment निकला है और 28 फरवरी तक ही आप इस recruitment के लिए online apply कर पाएगे अच्छी बात यह कि दोस्तो इस बार सभी candidate के admit card आएगे सभी ब्यारतियों को मोका मिलेगा क्योंकि पहली बार BSF tradesman का recruitment है वो online होने जा रहा है उसके साथ ही दोस्तो vacancy की बात करें तो इस बार भी दोस्तो पिछली बार की तरह है लेकिन इस बार का recruitment काफी बड़ा था क्योंकि 2020 और 2021 में भी काफी ज़दा BSF tradesman recruitment का इंतजार हो रहा था लगातार मैंने आपको update दी थी और बताया था आप सभी के लिए बड़ा recruitment आएगा और 2500 प्लस पदों का आएगा जैसा मैंने कहा वैसा ही हुआ दोस्तो 2700 पदों का आपका recruitment आया है और सबसे अच्छी बात यह है कि अकेले कुक केंडिडेट के लिए 897 पद है उसके साथ ही दोस्तों सेकिंड नमर पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी स्वीपर की है अकेले स्वीपर की 617 वैकेंसी है और तीसरे नमर पर आपकी जो वैकेंसी है वोटर केरियर की 510 वैकेंसी और उसके बाद में WM की वैकेंसी 338 है सबी ट्रेडों की अच्छी वेकंसी है female की अलग वेकंसी है male candidate की अलग से वेकंसी है यहाँ पर आप पूरा selection process है वो यहाँ पर detail से देख सकते हैं साथ ही दोस्तों नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आप देख लीजेगा BSF recruitment का official notification यहाँ पर मिल जाएगा apply online का link आपको यहाँ पर मिल जाएगा officially website का link आपको यहाँ पर मिल जाएगा side का link मैं आपको description box में दे दूँगा जहाँ जाके आप पूरी detail हो है वो विश्तार से यहाँ पर देख सकते हैं अब बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले notification open करते हैं जैसा कि मैं यहाँ पर click करता हूँ तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे यह notice open हो चुका है और यहाँ पर अलग-अलग vacancies है और दोस्तों बात मैं आप सभी को बता देता हूँ इस बार education qualification और age criteria कितना रहेगा क्या age में चूट मिल पाएगी या नहीं इसको लेकर अब्यारतियों के काफी ज़्यादा comments आ रहे थे तो बिल्कुल मैं दोस्तों बता देता हूँ आपको कि आपकी जो minimum age है वो ठारा साल से लेकर तीए इस वरस तक होनी चीए और इस बार जो age की करना होगी वो एक अगस्त 2021 से की जाएगी बिल्कुल दोस्तों आज आपका official notification आ चुका है और 45 दिन के अंदर अंदर आपको इस form का online apply करना होगा उसके लावा दोस्तों मैं बता देता हूँ जितने भी OBC के candidate है वो 26 साल तक इस recruitment के लिए apply कर पाएगे बिल्कुल पांस साल की शूट मतलब आप 28 साल तक इस recruitment के लिए apply कर पाएगे उसके लावा अलग अगर बात करें तो आपकी योगेता केवल और केवल दस्वी पास रखीगी है चाहे आप बारत के किसी भी राज्य के मानेत अप्राप्ट बोर से अगर आपने दस्वी पास किये आप इस recruitment के लिए eligible माने जाओगे आप इस recruitment में select हो सकते हैं उसके अलावा दोस्तो experience certificate को लेकर क्या कहा गया है official notification में बिल्कुल दोस्तो मैं नहीं बोल रहा है यह notification बोल रहा है और जो भी चीज़े में बोल रहा हूँ वो notification के हिसाब से बोल रहा हूँ तो यहाँ पर आप देख लीजेगा point नमर एक की बात करें तो सम्मंदित trade में दो वर्सों का अनुबव अनुबव का मतलब experience और आपके पास में जिस भी trade से आप home apply कर रहे हैं उस trade का आपके पास में दो साल का experience certificate होना चीए तब ही आप इस recruitment के लिए finally तोर पर selection ले पाएंगे नहीं तो दोस्तों आपको physical में बाहर कर दिया जाएगा इसके साथ ही मैं आप सभी को बता देता हूँ इसके अलावा अगर आपके पास में ITI का डिपलोमा है कम से कम एक वर्स का अनुबह हुआ है और अगर आपके पास में एक वर्स का अनुबह है या फिर ITI का एक वर्स का डिपलोमा और एक वर्स का अनुबह है तो आप इस recruitment के लिए apply कर सकते हैं अगर आपके पास में दो साल की ITI का डिपलोमा है तो भी आप इस recruitment के लिए apply कर पाएंगे आपके लिए experience certificate की जुरूत नहीं होगी लेकिन बिना ITI वाले जितने भी candidate है वो सभी candidate इस recruitment के लिए online apply कर सकते हैं बार बार बताता हूं क्योंकि काफी ज़्यदा कमेंट्स आते हैं कि सर मेरे पास में ITI नहीं है क्या मैं apply कर पाऊंगे या नहीं सभी apply कर पाएंगे लेकिन अनुगोग पर्मान पतर experience certificate आपके पास में होना चाहिए जिस भी trade से आप home apply कर रहे हैं उसके अलवा दोस्तों height में क आप इस recruitment में आराम से qualify हो सकते SCST नोर्थिस्ट वालों को height और chest में और ज्यादा चूटियां पर दी जाएगी female की normal ही height है वो 177 होनी चीए अगर आप ST female है या नोर्थिस्ट विलोंग करती है तो आपको other अलग से IU में चूटियां पर height में चूटियां पर आपको दी आप डिटेल से देखना चाते हैं साइड का लिंक में आपको description box में provide करवा दूँगा साथ ये notification टेलिग्राम गूरूप पे भी आपको मिल जाएगा टेलिग्राम पे जाके आप बाभूपोजी सर्च कर सकते हैं और गूरूप में aid हो जाए वह आपर हर latest recruitment की पलपल की update आप आप सभी तक सबसे पहले पहुंचती रहेगी तो दोस्तों इस वीडियो में मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जाए